दोस्तों, जब भी हम किसी कंपनी में नौकरी करते हैं यानी कि जॉब करते हैं, उसके बाद जो हमारी सैलरी से ना कुछ पार्ट हमारा पीएफ कट जाता है, जो कि हमारे पीएफ अकाउंट में जो है जमा हो जाता है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अपना uan number ही नहीं पता, यानी कि universal account number, जिस तरीके से हमारा ना बैंक अकाउंट नंबर होता है, ठीक उसी तरीके से हमारा पीएफ का जो है uan number होता है। तो कैसे आप घर बैठे मात्र दो मिनट में अपने mobile फोन से अपना uan number पता कर सकते हैं, बस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा ताकि आप जो है अच्छे से सीख पाओ कि कैसे आपको अपना universal account number पता करना है। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज यार वीडियो को लाइक कर दिया करो, because video को बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। तो अभी दोस्तों हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर। बट गाइस जो मैं आपको यहाँ पर प्रोसेस बताऊंगा उसी को आप ठीक उसी तरीके से फॉलो करेंगे अपने mobile फोन पर और आप बहुत ही आसानी से अपना uan number पता कर पाएंगे। आपको सबसे पहले अपने mobile फोन पर कोई सा भी ब्राउजर ओपन करना है, जैसे कि अभी हम यहाँ पर क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर सर्च करेंगे epfo और सर्च करने के बाद गूगल पर यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर आपको वेबसाइट मिलेगी E P F India dot G O V dot in. आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिएगा इस तरीके से वेबसाइट का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर गाइज आप ना केवाईसी अपडेशन आप चाहे तो यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं और चाहे तो आप यहाँ पर जो है online claim member account transfer आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो दोनों जगह आप क्लिक करेंगे तो सेम टू सेम यहाँ पर जो है वेबसाइट ओपन हो जाएगी। देखिएगा यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो चुकी है, इसको हम कट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर जो है unifiedportal की जो है मेंबर की वेबसाइट खुलकर आ चुकी है। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए कहा जाता है, बट गाइज हमें अपना uan number ही नहीं पता, तो उसके लिए आप नीचे आएंगे, लास्ट में देखेंगे यहाँ पर जो है नो your UN click करेंगे। अब आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। अब यहाँ पर आपको जो है अपना mobile number को एंटर करना है, जो भी आपने जो है अपना यूएन अकाउंट के साथ में लिंक करवाया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक कैप्चा नजर आएगा, उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। कभी-कभी ये हमें समझ में नहीं आता है तो यहाँ से आप इसको रिफ्रेश करके चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा चेंज हो चुका है। और याद रखिएगा कि जिस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है स्मॉल लेटर में तो आप स्मॉल में लिखेंगे और कैपिटल लेटर में है तो कैपिटल में लिखना है आपको। तो यहाँ पर हमने एंटर कर लिया है। उसके बाद आप यहाँ पर जो है रिक्वेस्ट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा आप यहाँ पर आप वेट करेंगे। अब आपके रजिस्टर mobile number पर गाइस यहाँ पर जो ओटीपी जाएगा, देखिएगा OTP send successfully to this number, ठीक है। तो आप यहाँ पर ओके करेंगे। अब दोस्तों epfo की तरफ से आपके नंबर पर जो है एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे। कभी-कभी ओटीपी नहीं आता है तो आप थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। यहाँ पर साइड में देखेंगे अभी टाइमर चल रहा है थर्टी सेकेंड का, तो जैसे ही टाइमर खत्म हो जाएगा दोबारा से यहाँ पर जो है ओटीपी का ऑप्शन आ जाएगा, रिक्वेस्ट ओटीपी अगेन, और आपके नंबर पर दोबारा से ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। एक बात आपको याद रखनी है कि आपको यहाँ पर दो टाइप के नंबर मिलते हैं आपके एसएमएस में, जैसे कि एक होता है वन टाइम पासवर्ड और दूसरा होता है ओटीपी आईडी। तो आपको यहाँ पर एंटर करना है वन टाइम पासवर्ड, ठीक है। तो हमने एंटर कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप दोबारा से कैप्चा को एंटर कर लेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कभी-कभी ये समझ में नहीं आता है, तो यहाँ से आप इसको रिफ्रेश करके चेंज भी कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर आप जो कैप्चा को एंटर कर लेते हैं। उसके बाद वैलिडेट ओटीपी के ऊपर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा अब आपको यहाँ पर वेट करना है। ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल हो चुका है, यहाँ पर ओके कर देंगे। अब गाइज यहाँ पर ना आपको अपना पूरा नाम एंटर करना है, जो भी आपका epfo अकाउंट में नाम था, यानी कि आपका जो भी aadhaar card पर नाम रहेगा उसको आप पूरा नाम एंटर कर लेंगे। उसके बाद जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ से जो है ईयर, डेट और मंथ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। अब आपको यहाँ पर अपना aadhar number से भी आप वेरीफाई करा सकते हैं और पैन नंबर से भी करा सकते हैं और मेंबर आईडी के थ्रू भी करा सकते हैं। बट गाइज यहाँ पर मैं सिंपल जो है सबसे आसान तरीका है वो है aadhaar card. तो यहाँ पर हम एंटर कर लेते हैं aadhar number अपना। उसके बाद ये जो कैप्चा है उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे, चाहे तो यहाँ से इसको रिफ्रेश करके चेंज भी कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर जो है एंटर कर लेते हैं अपने कैप्चा को। उसके बाद नीचे यहाँ पर शो माई यूएन पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा अब आपको यहाँ पर वेट करना है। अब दोस्तों मेरे यहाँ पर जो है दो uan number शो हो चुके हैं, बिकॉज इसका रीजन ये था कि मैंने 2012 में जॉब करी थी बहुत पहले। तो गाइज वहां पर ना उस टाइम पे एक कंपनी ने मेरा नया यूएन बनाया था, तो उसके बाद मैंने दो साल के लिए बीच में जॉब छोड़ दी थी। जब मैंने नई कंपनी ज्वाइन करी तो उन्होंने भी एक नया uan number मेरा बना दिया था, इसलिए यहाँ पर दो यूएन शो कर रहे हैं। बट गाइज आपकी कंडीशन में एक ही हो सकता है, एक uan number शो करे, तो आप यहाँ पर देख लेना।
आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और हो सके तो अपने दोस्तों यारों के साथ में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा।